हाय बच्चा पार्टी, हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे स्टूडेंट्स? होपफुली सभी लोग बहुत अच्छे से अपने मन लगा करके नीट एग्जामिनेशन या फिर बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी में जुटे हुए होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग हमारे सीबीएसई PYQ सीरीज में लास्ट चैप्टर पे आ गए हैं, जो है biodiversity and its conservation. And इसके हम लोग लगाने वाले हैं ढेर सारे क्वेश्चंस जो कि इस साल हमारे प्रोबेबल क्वेश्चंस बन सकते हैं, यानी कि हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर में यही क्वेश्चंस हमें दिखने वाले हैं इस चैप्टर में। चलिए तो सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो सारे बच्चे मुझे ये बता देंगे मैं ऑडिबल एंड विजिबल हूँ या नहीं, so that we can begin with our class, so that we can begin with solving so many questions. Hi everybody, I am good. And आप सभी कैसे हैं बच्चा लोग? How are you all? How are you all? Hopefully everybody is great. Yes. चलिए तो शुरू करते हैं सेशन को बिना टाइम वेस्ट किए। क्या क्या करने वाले हैं हम लोग हमारे सेशन में? हम लोग कवर करने वाले हैं 1 marks objective based questions, assertion reason based questions. 2 marks में हम लोग वेरी शॉर्ट आंसर करने वाले हैं, 3 मार्क्स में शॉर्ट आंसर, 4 मार्क्स में केस बेस्ड एंड 5 मार्क्स में लॉन्ग आंसर। ठीक है, तो ये सारे के सारे टाइप के क्वेश्चंस हम लोग कवर अप करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहली कैटेगरी ऑफ क्वेश्चंस की, and that is 1 marks question. Ready? हाँ जी, hello Savita, hi Roshan, hello Indian editor, hello Kanika, hi Kunal, hello Lokesh, Mohsin, Sheikh, Kanika, Innocent, सारे बच्चे आ चुके हैं। Kunal, Savita, okay, lovely, lovely to see you all back into the session. Now proceed करते हैं क्लास के साथ में। तो यार फर्स्ट क्वेश्चन से देखो चालू करते हैं। आज ठंड थोड़ी सडनली बढ़ गई है वापस। तुम लोगों के एरिया में क्या हाल है बेटा? यहाँ पर मध्य प्रदेश में आज सडनली बहुत ठंड वापस से बढ़ गई है। ऐसा लग रहा है कि जो 5 दिन से हम लोग को बहुत गर्मी लग रही थी, इट, हम लोग रिवर्स पहुंच गए वापस से, 5 दिन पहले पहुंच गए। चलिए तो शुरुआत करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की, देखते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, the main difference between sixth extinction and the previous 5 extinctions is that. जो सिक्स्थ एक्सटिंक्शन अभी चल रहा है, इसके पहले जो 5 एक्सटिंक्शंस हो चुके हैं उसमें और इसमें डिफरेंस क्या है बताइए। यस बेटा, क्या लगाएंगे? Is mainly occurring on islands, is mainly affecting the plants, is occurring at a faster rate, does not involve human activities. क्या बोल सकते हैं? Very good afternoon modern sunshine. Chandigarh में आज धूप निकली है, ओके अच्छा, बताइए बेटा, क्या लगाने वाले हैं सभी लोग ये क्वेश्चन का आंसर? भाई सिक्स्थ एक्सटिंक्शन की जब हम बात कर रहे हैं, ह्यूमन के कारण से हो रहा है वो तो does not involve human activity तो हम बोल ही नहीं सकते, ठीक है। ये हो रहा है बहुत बहुत फास्ट रेट पे, है ना, ये हो रहा है बहुत बहुत फास्ट रेट पे। बेटा एक्सटिंक्शन जो अभी राइट नाउ चल रहा है, इसके पहले जब ह्यूमन नहीं प्रेजेंट था, ह्यूमन के आने के पहले जो एक्सटिंक्शन हुए बेटा, वो इतने ज्यादा मैसिव नहीं थे, इतने ज्यादा फास्ट नहीं थे। हम तो ऐसा बोल रहे हैं कि अगर इसी तरीके से एक्सटिंक्शन चलता रहा तो हम 50% से भी ज्यादा स्पीशीज को खो बैठेंगे अगले कुछ ही सालों में, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा था और ये सभी से हो गया है। सेकंड वाला क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड ऑब्जेक्टिव देखो बेटा, Which type of living organisms given below are listed in the red data book? Red data book जो हमारी IUCN ने लॉन्च की होती है, उसमें इनमें से कौन से ऑर्गेनिजम्स हमें देखने मिलते हैं? Rare species, rare and endangered species, endangered species, none of the above. क्या इसका बेस्ट आंसर होना चाहिए? क्या इसका बेस्ट आंसर होना चाहिए बेटा? जल्दी से बता देंगे सारे बच्चे। यस, सो नाउ भाई रेड डेटा बुक में वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि थ्रेटन्ड स्पीशीज हैं। कैसे स्पीशीज हैं बेटा लोग? वो हैं थ्रेटन्ड स्पीशीज। एंड बेटा थ्रेटन्ड स्पीशीज में रेयर स्पीशीज भी शामिल हो जाएँगे, एंडेंजर्ड स्पीशीज भी शामिल हो जाएँगे। इसलिए क्वेश्चन का आंसर बनना चाहिए है बी। ठीक है, क्या बात है, वेरी गुड। चलो फलक ने भी ज्वाइन कर लिया क्लास को। हाय फलक। नूरी भी है क्लास में, म्यूजिक विथ नॉलेज भी है क्लास में। Music with knowledge, knowledge with music, क्या है तुम्हारे नाम का असली मतलब? चलो आ जाते हैं हम थर्ड वाले पे, थर्ड वाले पे आ जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। Given below is the image of a pitcher plant. हमारे सामने एक पिचर प्लांट की फोटो देके रखी हुई है बेटा। ये प्लांट हमें कहाँ पाया जाएगा? Rain forest of north east India में, सुंदरबन में, थार डेजर्ट में, वेस्टर्न घाट में। क्या लगाएँगे आप सभी लोग? Hello Royal, welcome to the class बच्चे। यस यस गाइस, क्या होना चाहिए इसका मतलब? जल्दी से बताओ कहाँ पर पाया जाएगा। हेलो रॉयल, वेलकम बेटा। तो मोहसिन एंड फलक एंड नेहा, ये सब बच्चों ने आंसर कर दिया कि मैम ये होना चाहिए rain forest of north east India में। बिल्कुल सही आप सभी का आंसर है। ये प्लांट पाया जाता है रेन फॉरेस्ट में, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, वो भी नॉर्थ ईस्ट इंडिया के। भाई पिचर प्लांट एक इंसेक्टिवोरस प्लांट होता है क्या? यस। और ये इंसेक्टिवोरस क्यों होता है? ये अपनी नाइट्रोजन डेफिशिएंसी को फुलफिल करने के लिए जो है बेचारा इंसेक्ट को खाता है, इंसेक्ट को कैच कर लेता है और उससे सारे नाइट्रोजन्स को डिराइव कर लेता है।
म्यूजिक से नॉलेज भी मिलता है मैम, लिरिक्स को समझे तो बहुत कुछ बोलती है। क्या बात है, बहुत ही बढ़िया बात की तुमने, दिल छू लिया। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि म्यूजिक यानी कि जो म्यूजिक है, सॉन्ग्स हैं, definitely they have lyrics and they have knowledge in them. Definitely music is something an amazing therapy also. Fourth question पे हम आ जाते हैं। यस बेटा लोग, फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following is an endangered plant species in India? ऐसे कौन से प्लांट स्पीशीज जो कि एंडेंजर्ड है, यानी कि जल्द ही you know we can say वो थ्रेटेंड है ऑलरेडी एंड उसका एक्सटिंक्शन हो सकता है अगर हमने कंट्रोल नहीं किया उसको, तो क्या बोलेंगे? Rauwolfia serpentina, Santalum album, Cycas beddomei या फिर ऑल ऑफ द अबव। क्या बेस्ट आंसर हो सकता है? यस बच्चों, यस एवरीवन। तो स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि मैम इसका आंसर ए होना चाहिए, पर बेटा मैं आप सभी को बता दूं कि ये क्वेश्चन का जो आंसर है ये डी होना चाहिए। ये क्वेश्चन का जो आंसर है बेटा ये डी होना चाहिए, क्योंकि एंडेंजर्ड हमारा रॉवोल्फिया सर्पेंटिना तो है ही। रॉवोल्फिया सर्पेंटिना को हिंदी में हम लोग बोलते हैं सर्पगंधा, एंड सर्पगंधा प्लांट से बेटा एक एंटी हाइपरटेंसिव मेडिसिन बनती है जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है। देन सैंटेलम एल्बम चंदन को बोलते हैं बेटा, और चंदन की लकड़ियों को बहुत लोग काट के महंगे भाव में बेचने के लिए पेड़ों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। साइकस बेडोनी बेटा, साइकस प्लांट भी एंडेंजर्ड स्पीशीज में काउंट हो रहा है, इसलिए सारे के सारे इसमें से एंडेंजर्ड हैं। ओके ठीक है। हाय सुमित, हेलो बेटा। और जिन जिन बच्चों ने अभी अभी ज्वाइन किया है, most welcome to the class. Fifth question पे आ जाते हैं। Let's see question number five. Amongst the animal groups given below, यहाँ पे जो एनिमल ग्रुप देके रखे हैं, कौन सा वल्नरेबल है टू एक्सटिंक्शन, कौन सा ऐसा है जो कि एक्सटिंक्ट हो सकता है? इंसेक्ट, मैमल, एम्फीबियन, रेप्टाइल। क्या बेस्ट आंसर है? यस बच्चों, क्या होना चाहिए? हाँ जी, देखिए वल्नरेबल टू एक्सटिंक्शन मतलब वो पहले ही कम है नंबर में। ऐसा कौन सा है जो कि कम है नंबर में? भाई इस क्वेश्चन का आंसर जो है दैट विल बी एम्फीबियंस। इस क्वेश्चन का आंसर जो है दैट विल बी एम्फीबियंस। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। जिन्होंने एम्फीबियंस मार्क किया है, इसके लिए ना आपको वो पाई चार्ट वाला डायग्राम दिमाग में आ जाना चाहिए जो हमारे biodiversity के चैप्टर में देके रखा हुआ है पाई चार्ट। ठीक है, वो बताता है कि इंसेक्ट सबसे ज्यादा अबंडेंट स्पीशीज है, है ना, इंसेक्ट सबसे ज्यादा अबंडेंट स्पीशीज है इस पृथ्वी पे। चलिए सिक्स्थ वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
Let's see question number six. देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोल रहा है? Which of the following represents maximum number of species among the global biodiversity? जब हम ग्लोबल biodiversity को काउंट करें तो सबसे ज्यादा स्पीशीज किसकी है? एल्गे की, लाइकेन्स की, फंजाई की या मॉसेस एंड फर्न्स की? क्या होना चाहिए इसका आंसर बच्चों? यस एवरीवन, ओके यामिनी ने भी ज्वाइन कर लिया, very good. Hello Yamini, hello Shikhat, hello Harinder, Riya, Rajneesh, welcome to the class बच्चों। यस बेटा सुमित, जो चैप्टर है human reproduction, reproductive health, sexual reproduction, flowering plants, ये सब शुरुआती चैप्टर्स हैं, तो ये सभी चैप्टर्स के Previous Year Question सबसे पहले ही कवर हो गए बेटा। ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ बच्चे आंसर कर रहे हैं कि फंजाई इसका आंसर होगा, बिल्कुल सही बात है। अब अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, आप मुझे बताइए आप इसका आंसर बता सकते हैं कि नहीं। अगर मैंने बेटा एक तराजू बना दिया, अगर मैंने एक तराजू बना दिया बेटा, और इस तराजू के दोनों छोर पे मैंने क्या किया, देखो मैंने ना एक साइड पे रख दिया बेटा, एक साइड पे मैंने रख दिया है, देखना तराजू कितना गंदा बनाया है मैंने। सुनो, अगर मैं तुम्हारे से बोलूं कि मैंने एक साइड पे रख दिया वर्टिब्रेटा को, और बेटा मैंने दूसरे साइड पे यहां पर बिठा दिया है फंजाई को, तो तुम मुझे बताओ इनमें इसको मैंने ए बोल दिया, इसको मैंने बी बोल दिया, बेटा कौन सा वाला हिस्सा नीचे झुक जाएगा बताइए? यस, कौन सा वाला हिस्सा नीचे झुक जाएगा बेटा, जल्दी बताओ। एक तरफ मैंने वर्टिब्रेटा को रखा है, दूसरी तरफ मैंने फंजाई को रखा है, कौन सा वाला पलड़ा भारी है? हाँ जी, क्या बता सकते हैं इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी? नीचे वो झुक जाएगा जो ज्यादा होगा, ज्यादा कौन है डाइवर्सिटी वाइज, डाइवर्सिटी वाइज बात हो रही है। बहुत बढ़िया, मोहसिन ने कहा मैम बी वाला पलड़ा नीचे गिर जाएगा, झुक जाएगा, बिकॉज हमें पता होना चाहिए कि टोटल वर्टिब्रेटा से भी ज्यादा number of species diversity present है किंगडम फंजाई में। ठीक है, किंगडम फंजाई जो है बेटा इसका पलड़ा ज्यादा भारी है, है ना? ठीक है, चलो सेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं। Yes very good, seventh question पे आ जाइए। एक थ्रेटेंड प्लांट है, उसको हमें अर्जेंटली सेव करना है एक्सटिंक्शन से, क्या करें? क्या डिजायरेबल अप्रोच हो सकती है? इन सिटू कंजर्वेशन करें, एक्स सिटू कंजर्वेशन करें, क्रायो प्रिजर्वेशन करें, बायो प्रिजर्वेशन। बोलिए क्या बोलेंगे आप यहाँ पे इस क्वेश्चन में सारे स्टूडेंट्स?
हम्म, आलोक कह रहा है कि मैम एक्स सिटू Conservation कर देना चाहिए। चलिए बिल्कुल सही बोल रहा है बेटा, ex situ conservation immediate approach हो सकती है किसी भी थ्रेटेंड प्लांट को एक्सटिंक्शन से बचाने की। इन सिटू Conservation में कोई प्लांट एक्सटिंक्ट ऑलरेडी हो रहा है तो हमें कुछ ऐसे तरीके अपनाने पड़ेंगे जिसमें कि टिश्यू कल्चर वगैरह कुछ भी शामिल हो सकता है, जिसकी हेल्प से हम उस प्लांट को एक्स सिटू कंजर्व करें। ठीक है, एट्थ क्वेश्चन पे आते हैं। एट्थ क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए एट्थ क्वेश्चन है, which of the following is not a cause of loss of biodiversity? इनमें से कौन सा कारण नहीं है biodiversity के लॉस का? हम्म, destruction of habitat, invasion by alien species, keeping the animal in zoological park, over exploitation of natural resources. क्या होना चाहिए बताइए? क्रायो प्रिजर्वेशन भी एक प्रकार का एक्स सिटू Conservation ही है बेटा। क्रायो प्रिजर्वेशन जो है उसमें हम ठंडे टेम्परेचर पे चीजों को प्रिजर्व करते हैं, जैसे कि पॉलन ग्रेन को प्रिजर्व करने के लिए हम लोग 196 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इस्तेमाल करते हैं ना, तो वो ex situ conservation, cryo preservation, cryo preservation belongs to ex situ only. ठीक है, तो यहाँ पे बच्चे आंसर कर रहे हैं कि मैम इसका आंसर सी होना चाहिए, keeping the animal in the zoological park. बिल्कुल बेटा, जूलॉजिकल पार्क में रखना biodiversity के लॉस को कॉज नहीं करता है, बिकॉज जूलॉजिकल पार्क में हम जो भी ऑर्गेनिज्म को रखते हैं उसको प्रॉपर केयर मिल रही होती है। ठीक है, अब आ जाते हैं नाइन्थ क्वेश्चन पे। देखो नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं। नाइन्थ है बेटा, sacred groves proves to be specially useful in. Sacred grove किस चीज में यूजफुल साबित होते हैं? एनवायरमेंटल अवेयरनेस जनरेट करवाते हैं, सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करवाते हैं, year round flow of water in rivers, conserving rare and threatened species. क्या बेस्ट आंसर होगा इसका? सेक्रेड ग्रोव्स आप जानते हैं ना क्या होता है? ऐसे एरियाज जहां पर ह्यूमन इन्वेजन नहीं है, ऐसे फॉरेस्ट एरियाज हो गए, उन्हें हम सेक्रेड ग्रोव्स बोलते हैं। बोलिए, यस एवरीबॉडी, क्या ये क्वेश्चन का आंसर डी लगा दूं? चलो बहुत बढ़िया, इसका आंसर डी होना चाहिए। Conserving rare and threatened species, sacred groves in situ conservation का ही एक तरीका है। जो ऑर्गेनिज्म जहां पर ऑलरेडी स्पीशीज डाइवर्सिटी प्रेजेंट है, जहां ह्यूमन अभी तक पहुंच नहीं पाया है और पहुंचने की पूरी फिराक में रहते हैं, हम उन सेक्रेड ग्रोव्स में ह्यूमन का इन्वेजन रोक दें, ह्यूमन को वहां पहुंचने ना दें बेटा, तो वहां जो प्लांट स्पीशीज प्रेजेंट हैं, जो एनिमल स्पीशीज प्रेजेंट हैं, वो बच जाएंगे, वो सरवाइव कर लेंगे, है ना। टेंथ वाले पे आ जाते हैं।
टेंथ क्वेश्चन क्या दे रखा है? हिस्टोरिक कन्वन देव उपवन कहते हैं क्या उसको मैम? हिंदी में हो सकता है, हाँ, श्योर तो नहीं हूँ पर बोल सकते हैं देव उपवन, उपवन तो है ये, और देव भी बोल सकते हैं, पॉसिबिलिटी यस। ठीक है। Historic convention on biological diversity held in Rio de Janeiro in 1992 is known as CITES Convention, Earth Summit, G16 Summit, MAB Program. G16 Summit अभी हुआ था ये तो। <laughs> G16 क्या लगाओगे? बी लगा रहे, चलिए बहुत बढ़िया। Earth summit Rio de Janeiro में बेटा 1992 में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को प्रिवेंट करने के लिए बहुत सारी कंट्रीज ने मिलकर के एक प्रॉपर समिट किया था और उसे अर्थ समिट कहा गया, जहां पर हमें biodiversity के प्रिवेंशन के लिए काफी सारे न्यू नॉवल आइडियाज जनरेट मिले, है ना। मेरे टीचर थे, उन्होंने बोला था। अच्छा ओके ठीक है, इलेवेंथ पे आ जाते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है बेटा, what is common in the techniques? In vitro fertilization, cryopreservation, tissue culture. बेटा इन सब में क्या बात कॉमन है? ये इन सिटू कंजर्वेशन मेथड्स हैं बेटा, ये एक्स सिटू कंजर्वेशन मेथड्स हैं, ये सब ultra modern equipment and large spaces occupy करते हैं, या फिर ये method of conservation of extinct organisms हैं। क्या आप लोग इसमें आंसर मार्क करने वाले हैं? यस बेटा जल्दी बताइए। हम्म ठीक है, क्या कह रही है बेटा कनिका? वर्ल्ड समिट कब हुआ था मैम? बेटा वर्ल्ड समिट जो है वो अफ्रीका में हुआ था सन 2002 के आसपास। ठीक है कनिका, अफ्रीका में हुआ था बेटा सन 2002 के आसपास, 2002 के आसपास हुआ था वो। ठीक है ओके, अफ्रीका में 2002 में वर्ल्ड समिट, अर्थ समिट और वर्ल्ड समिट डिफरेंट डिफरेंट है। चलिए तो यहाँ पर सभी बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर मार्क कर दिया है कि ये एक्स सिटू कंजर्वेशन के मेथड्स हैं, बिल्कुल सही। ट्वेल्थ वाले पे आ जाते हैं बेटा, ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं। In situ and ex situ में कंफ्यूजन रहता है, दिव्या कह रही है बेटा इन सिटू एक्स सिटू के सारे डिफरेंसेस मैं आप लोगों को आज के सेशन में बताने वाली हूँ, क्योंकि हमारे पास थ्री मार्क्स में, फोर मार्क्स में, फाइव मार्क्स में ऐसे क्वेश्चन बनेंगे जहां पर इनके डिफरेंसेस पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, अभी हम इसको डिस्कस करने वाले हैं। ओके दिव्या, चलिए अब देखते हैं असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन बोल क्या रहा है। Biodiversity helps in maintaining the ecological balance on the earth.
It performs various functions like stabilizing climate, recycling, storage of nutrients, etcetera. क्या बोल दें यार, इसको तो डेफिनेटली ए मार्क कर देना चाहिए बिना सोचे समझे, क्योंकि biodiversity इसीलिए हेल्प कर रही है conservation ऑफ नेचर में, conservation ऑफ इकोलॉजिकल बैलेंस में, बिकॉज ये क्लाइमेट स्टेबलाइज करती है, इतनी सारी डाइवर्सिटी है तो नेचुरली रिसाइकलिंग की टेंडेंसी बढ़ जाती है, न्यूट्रिएंट रिजर्वायर भी बढ़ जाता है। ए होना चाहिए। क्या होना चाहिए बेटा? ए होना चाहिए इसका आंसर। वेरी गुड, ठीक है। तो यशी भी आ गई क्लास में, कीर्तना भी आ चुकी है, ओ एच एस सेल्स भी आ गया है, आलोक भी है क्लास में। चलिए थर्टींथ पे आ जाते हैं। Thirteenth, tropical rain forest are disappearing at a very fast rate from developing countries like India. Bharat से ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट डिसअपियर होते जा रहे हैं, है ना। दूसरा, no values attached to these forest because these are poor in biodiversity. क्या बोलेगा ये क्वेश्चन? जल्दी बताओ, इसका आंसर तो एक मिनट में हो जाना चाहिए भाई। इसका आंसर मैं लगा दूंगी तुरंत तुरंत सी। क्यों सी लगा दिया? क्योंकि tropical rain forest fast rate पर डिसअपियर जरूर कर रहे हैं हमारे भारत में से, लेकिन इसके साथ में बहुत सारी वैल्यू अटैच्ड है बेटा, है ना। इसके साथ में बहुत सारी वैल्यू अटैच्ड है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और अगर हम इन्हें हटा देंगे तो बेटा ह्यूमन को और बाकी सारे स्पीशीज को बहुत नुकसान होने वाला है, है ना। ठीक है, फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखते हैं बेटा। Fourteenth question, let's see this one. Ma'am my name is Tanvi. अच्छा ठीक है Tanvi. Fourteenth question, let's see this one now. Habitat fragmentation lead to species loss in almost all the cases. ठीक है, हैबिटेट फ्रेगमेंटाइज करेंगे तो भाई स्पीशीज लॉस हो जाता है सभी केसेस में। अगला बोलते हैं बेटा हमारे से, this actually causes increase in the edge area and reduction in the core area. चलो अब सोचो क्या लगा सकते हैं यहाँ पे। कोर एरिया मतलब स्पीशीज डाइवर्सिटी वाला एरिया, स्पीशीज रिचनेस वाला एरिया। एज एरिया का मतलब होता है जहां पर स्पीशीज इतना रिच नहीं प्रेजेंट है, यानी कि कम कम चीजें प्रेजेंट है। तो अब सोचो इसका आंसर तो ए होना चाहिए, राइट? What do you से? और बी होना चाहिए, ए होना चाहिए। This actually causes the increase in edge area and reduction in the core area. Habitat fragmentation causing species loss and thereby causing reduction in the core area. बेटा इसका आंसर ए क्यों नहीं लगा रहे हैं आप लोग? ये क्वेश्चन का आंसर ए होना चाहिए बच्चों। ए क्यों होगा, बी नहीं होना चाहिए? ए इसलिए होना चाहिए कि हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन के कारण से ही तो कोर एरिया में रिडक्शन हो रहा है, है ना। हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन के कारण से ही बेटा कोर एरिया में रिडक्शन हमें देखने को मिल रहा है।
B, I don't feel like that because this is this actually causes the increase in, मतलब ये बात कर रहे हैं हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन ही ऐसा कॉज करता है, तो yes reason is kind of related to assertion, there should be A. ठीक है, इसका आंसर ए होना चाहिए, बी नहीं। आ जाते हैं अगले वाले पे, फिफ्टींथ क्वेश्चन। अब हमारे पास दो मार्क्स वाले क्वेश्चंस आ गए हैं। यस यस कीर्तना, चलिए अभी दो मार्क्स वाले वेरी शॉर्ट आंसर, दो लाइन में तीन लाइन में इसका आंसर हमें फटाफट से देना होता है। ठीक है, चलो देते हैं two marks very short answer. Start है, रेडी एवरीवन, तैयार हो सभी लोग? हाँ जी, चलिए हमारा ये आज लास्ट सेशन है सीबीएसई PYQ सीरीज का, इसके बाद में ये सीरीज हो गई कंप्लीट। ठीक है, एंड हम लोग फिर मिलेंगे अगले सीरीज में जो मैं न्यू लॉन्च करने वाली हूँ आप सभी के लिए। ठीक है, और न्यू लॉन्च सीरीज सरप्राइज है जो कि दो तीन दिन में रिवील हो जाएगा आपको। आज थर्सडे हो गया है, सैटरडे के दिन रिवील कर दूंगी कि न्यू सीरीज क्या आने वाला है तुम्हारा, मंडे से लॉन्च होगा। ओके, चलो दो मार्क्स वेरी शॉर्ट आंसर बताओ। आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे फिगर ए एंड बी को, ठीक है कर लेंगे। Hi Divya, and A and B बताना है होते क्या है भाई, इतना ही बताना है कि होते क्या है। तो देखो यार क्या लगा देंगे इसका आंसर, तो हम यहाँ पे देखते हैं कि ये होते क्या है। मुझे तो देख के लग रहा है, मुझे तो देख के लग रहा है ए एंड बी। ठीक है बेटा, ए यहाँ पर दिख रहा है मुझे मैमल्स एंड बी मुझे दिख रहा है बेटा एम्फीबियंस। एंड हम सब जानते हैं कि मैमल्स एंड एम्फीबियंस की स्पीशीज का नंबर ऑलमोस्ट सेम है, है ना। Mammals and amphibians almost share similar species number, species diversity. ठीक है, तो very good, this is super duper easy question and everybody can mark this, great, very good. अब बी रेप्टाइल्स कैसे होगा? रेप्टाइल तो ऑलरेडी लिखा हुआ है यहाँ पे, बी एम्फीबियंस होगा। चलो अगले वाले पे आ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा वन, सेकेंड वाले पे आते हैं। यस, सेकेंड क्वेश्चन है, name the type of biodiversity represented by the following. 50,000 different strains of rice in India, estuaries and alpine meadows in India. तो बेटा ए वाला कौन से डाइवर्सिटी का टाइप है बताइए भाई। ए वाला जो दिख रहा है पचास हजार different strains of rice in India, और मैंगो की कितनी वेराइटीज हमारे पास होती हैं बेटा। ये तो मुझे लगता है जेनेटिक डाइवर्सिटी होना चाहिए पहले वाला, है ना।
यस, वेरी गुड। और बेटा अगला वाला इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी दिख रहा है क्या? यस, वेरी नाइस, ठीक है। चलो तो एक हो गया हमारे पास में जेनेटिक डाइवर्सिटी और एक हो गया बेटा हमारे पास में इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। और तीसरा एक और डाइवर्सिटी हमारे पास एनसीईआरटी में लिखा होता है, उसका नाम बता दो मेरे को तुम बस। एक जेनेटिक डाइवर्सिटी होता है फर्स्ट वाला, थर्ड वाला इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी होता है, सेकंड वाला क्या होता है एनसीईआरटी की किताब में क्या लिखा होता है सेकंड वाला, देखते हैं क्या लगा सकते हैं। अच्छा ठीक है सनशाइन, जल्दी बताओ, देखो तुम्हारे को कितना एनसीईआरटी याद है। Genetic diversity is correct, ecological diversity is correct right now. What is the third diversity mentioned in the NCERT? Species diversity, very good, ठीक है, बहुत बढ़िया। तीन टाइप के डाइवर्सिटीज के टाइप्स हम लोग जनरली पढ़ते हैं। थर्ड वाले पे आ जाइए अब आप लोग। थर्ड क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, अमेज़न रेन फॉरेस्ट को हम लोग लंग्स ऑफ द प्लैनेट बोलते हैं। ये तो बिल्कुल सही बात है, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट है mention any one human activity which causes loss of biodiversity in this region. तो ये बात तो सही है, since 20% of total oxygen present in environment comes from Amazon rainforest. बेटा ये बात सही है क्या बताओ, है ना? अब क्या एक्टिविटीज के कारण से ये चीज में लॉस हो रहा है biodiversity का? तो पहला डिफॉरेस्टेशन आप लोग कह रहे हैं, बिल्कुल सही बात है, डिफॉरेस्टेशन हम कर रहे हैं, वहां पे बहुत खराब लोग हैं ह्यूमंस, ठीक है, तो डिफॉरेस्टेशन हम लोग कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन, ठीक है। एंड प्लांट क्या कर रहे हैं बेटा वहां पे, planting of anyone, soybean, soybean की खेती कर रहे हैं बेटा वहां पे अपन, ठीक है, प्लांटिंग ऑफ सोयाबीन या सोयाबीन कल्चर, ठीक है। और दूसरा क्या कर रहे हैं बेटा, converting forest into grazing fields, ठीक है, converting forest in grazing field, अपन ने उसको गाय बकरी चराने की जगह बना दी है बेटा, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, ग्रेजिंग फील्ड में कन्वर्ट कर दे रहे हैं टू फीड कैटल्स। अब आप मुझे बताइए, अगर हम biodiversity रिच एरिया को वहां से उसके इतने अच्छे अच्छे प्लांट्स हटाने के बाद हम वहां सोयाबीन का मोनोकल्चर करेंगे तो क्या हमारे को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन अवेलेबल हो पाएगी? Not at all.
Sadly we are actually we can say putting an axe on our own feet. हम अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं इस तरीके की हरकतों से, है ना। फाइनेंशियल बेनिफिट देखते हैं लोग अपना कि भाई मेरा पैसे का फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, हम्म, कि मेरे को फाइनेंस मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, मैं दुनिया में अमीर इंसान बन रहा हूँ कि नहीं बन रहा हूँ। फिर वो ये भूल ही जाते हैं बेटा कि वो कितने गरीब होते जा रहे हैं ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में, कि उन्हें एयर भी खरीदनी पड़ जाएगी आगे आकर उनकी जिंदगी में, ऐसी हालत उनकी वो खुद कर ले रहे हैं, इजंट इट। चलिए अगले वाले पे आ जाते हैं बेटा, फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे। फोर्थ क्वेश्चन का तुम खतरनाक लेवल तो देखो, ये 2019, 2012, 2011, 2010 सब में पूछ लिया, इतना कितना पूछ लिया। चलो लगाओ बेटा, इसका क्या आंसर लगा सकते हैं आप लोग? यस, क्या लगा सकते हैं? एक बच्चा कह रहे हैं मैम बायोम क्या होता है? बेटा बायोम का जनरल मतलब है कि एक एरिया और वहां पर कैसी टाइप की स्पीशीज रहती है, उसे हम बायोम बोलते हैं, ठीक है। An area and the species which inhabit at that area is called as a biome. Different different type के बायोम्स हैं, ठीक है, टुंड्रा बायोम और, uh, बहुत सारे बायोम्स हैं ना, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ये वो, एलियन स्पीशीज इन्वेजन, ठीक है। कैटफिश का एग्जाम्पल आ जाएगा, नाइल पर्च का आ जाएगा, बिल्कुल, लेक विक्टोरिया में नाइल पर्च, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। पार्थेनियम आ जाएगा, कैरेट ग्रास, वेरी गुड, क्या बात है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक ऑप्शन दे देते हैं, पार्थेनियम कैरेट ग्रास जो है बेटा ये इतनी खतरनाक वीड है, है ना, वीड। एंड एक और आता है बेटा आइकॉर्निया, आप सब आइकॉर्निया नाम जानते हैं? आइकॉर्निया, पिस्टिया, इसको अपन बोलते हैं टेरर ऑफ बंगाल, ठीक है बेटा। ये दोनों प्लांट स्पीशीज है जिन्होंने कि खतरनाक लेवल पे इन्वेजन कर रखा है। पार्थेनियम कैरेट ग्रास तो हर जगह पे उग जाती है टेरेस्ट्रियल एरियाज में, और बेटा आइकॉर्निया जो होता है ये, अ, एक एक्वेटिक वीड है, ये दोनों वीड्स हैं, ठीक है, आर वीड्स जो कि बाकी सब प्लांट्स का भी न्यूट्रिशन खा जाते हैं उस प्रकार के। हाँ, वाटर हाइसिंथ भी बोलते हैं आइकॉर्निया को। हम्म, ठीक है। सेकंड आ जाते हैं हमारे पास में एग्जांपल एक, अ, कैटफिश के बारे में जो हम देखते हैं कि हमारे यहाँ की एक कैटफिश जो है और, अ, उसका रिप्लेसमेंट हमने कैटफिश से ही करा है ना, ठीक है। तो तीन एग्जाम्पल्स मांगे कि दो मांगे हैं, एन एग्जाम्पल मांगे। तो बेटा हमें क्या करना पड़ेगा फिर, हमें यहाँ पे आंसर में ना और करके, मतलब तुम चाहो तो या तो ये लिख देना, ठीक है, या तो फिर तुम लोग क्या लिखोगे, नाइल पर्च लिख रहे हैं जैसे काफी सारे बच्चे। तो बेटा नाइल पर्च जो है ना वो कहाँ पर है आप जानते हैं, इन लेक विक्टोरिया।
ठीक है, उसने क्या कर दिया, वहां के प्रेजेंट फिश का नाम याद करने दो, चिचलिड फिश बोलते हैं उसको ना। हाँ, तो Nile perch in Lake Victoria replaced, replaced या बोल सकते हैं कि नुकसान कर रही है वो, cause loss of cichlid fish. Okay, और तीसरा एग्जाम्पल आप चाहें तो लिखें यहाँ पे कि अफ्रीका की कैटफिश ने इंडिया की कैटफिश को रिप्लेस कर दिया है और अफ्रीकन कैटफिश के कारण से इंडियन कैटफिश नुकसान में आ गई, एक्सटिंक्शन के पाथ पे चल दी है। हम्म, इसका नाम याद नहीं आता, किकलिड फिश, किकलिड भी बोलते हैं इसको, चिचलिड भी बोल सकते हैं प्रोनाउंसिएशन वाइज। क्लारियास गैरिपिनस, बिल्कुल ये अफ्रीकन वाली है, है ना, अफ्रीकन वाली है, बिल्कुल सही मोहसिन। चलो तो तुम्हारे को सारे एग्जाम्पल आते हैं और तुम देखो धड़ाके से आया हुआ एक क्वेश्चन इतनी बार, तो इंपॉर्टेंस तो तुम्हें समझ में आ गई होगी कि कितना खतरनाक इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, है ना। फिफ्थ वाले पे आ जाओ, फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। क्वेश्चन हमारे पास फिफ्थ वाला है क्या, क्या दे के रखा है, एविल क्वार्टेट बताना है, बता दो तुम लोगों को तो आता ही होगा। हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन सबसे पहले हो जाएगा, है ना। एक और क्या आता है बोलो बच्चों, ओवर एक्सप्लॉयटेशन आ जाएगा क्या कि नहीं? ओवर एक्सप्लॉयटेशन बाय ह्यूमन आ जाना चाहिए, ठीक है, over exploitation by human, yes. और क्या लिख रहे हैं आप सभी लोग? हाँ यस, बिल्कुल सही लिखा, ठीक है। एलियन स्पीशीज भी आ जाएगा और को एक्सटिंक्शन भी आएगा कि नहीं? Co extinction, yes, alien species invasion आ जाएगा एंड को एक्सटिंक्शन भी आ जाएगा, ठीक है। तो एलियन स्पीशीज इन्वेजन भी आ जाएगा बेटा लोग और को एक्सटिंक्शन भी आ जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये चारों के चारों एविल क्वार्टेट है ना, मतलब ये चार है ना, इन चारों के कारण से ही मेजरली biodiversity का लॉस हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट इनमें से कौन सा है बेटा? हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन सबसे इंपॉर्टेंट है ना, सबसे इंपॉर्टेंट मतलब सबसे मेजर रोल ये प्ले कर रहे हैं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, सारे के सारे लिख दिए हैं सभी बच्चों ने, good, great, very nice. Sixth question पे आ जाते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन कहता है stability of community depends upon its species richness. David Tilman के एक्सपेरिमेंट में क्या बताया गया? क्या बताया गया बेटा डेविड टिलमैन ने? को एक्सटिंक्शन क्या है मैम? को एक्सटिंक्शन का मतलब ऐसे मान कि फिग ट्री है, अगर फिग ट्री एक्सटिंक्ट हो जाता है, यानी कि इस दुनिया से सारे अंजीर के पेड़ खत्म होने लगे, तो बेटा एक पर्टिकुलर वास्प स्पीशीज जो कि उसको पॉलिनेट करती है वो भी खत्म हो जाएगी। आया समझ में आयुष गेमर? यानी कि जो दो स्पीशीज एक दूसरे पे डिपेंडेंसी शो करते हैं, एक भी उनमें से अगर हटी तो दूसरे वाली भी हटना जो है वो संभावित है, होना ही है।
Very good. Less the variation we can say. तो more species, more diversity. Less the variation, more productivity, more stability. Very nice, very nice. मतलब in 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 an area with great diversity, less annual variations in biomass is seen. ठीक है, ठीक है, that is more stability. बेटा हम हमेशा ये तो चाहते हैं कि हमारे जो भी इकोसिस्टम है वो स्टेबल रहे। हम हमेशा ये चाहते हैं कि इकोसिस्टम स्टेबल रहे। अभी अगर आप वहां से स्पीशीज हटाते जाएंगे तो स्टेबिलिटी खत्म हो जाएगी इकोसिस्टम की। क्लियर है? ठीक है। डोडो और क्लावियारा, क्लावियारिया ट्री को एक्सटिंक्शन का एग्जाम्पल है। हम्म, सही है। चलो तो ये हो गया है सभी से। बताओ, एक ऐसा लग रहा है कि अब मुझे एक ब्लू लाइट लेंस वापस से लगाना चालू कर देना चाहिए। Plots with increase diversity shows higher productivity, बिल्कुल। हायर रिमझिम, ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन, हाँ प्लॉट शब्द इस्तेमाल किया था उन्होंने, एरिया की जगह पे प्लॉट शब्द इस्तेमाल किया था, बिल्कुल सही कह रही डेविड टिलमैन के लिए। नेक्स्ट सेवेंथ, सेवेंथ क्वेश्चन है, दो प्रैक्टिसेस बतानी है बेटा हमें जो कि थ्रेटेंड स्पीशीज को प्रोटेक्ट करने में हमारी हेल्प कर सके। क्या हो सकती हैं दो practices in ex situ and in situ conservation? ये हो सकता है क्या? यस और no? In situ conservation and ex situ conservation होगा ना बेटा, इसका आंसर बताइए। मैम ट्रॉपिकल रीजन में लेस सीजनल होता है, मतलब कि ट्रॉपिकल रीजन में वेरिएशंस कम होती हैं, ऐसा कह रही है? हाँ, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अंदर वेरिएशंस कम होती हैं। इनफैक्ट जब तुम वहां पर, हम जब चैप्टर पढ़ते हैं तो हम एक वो पूरा, अ, बायोम्स का डायग्राम देखते हैं ना, तो प्रेसिपिटेशन देखते हैं और टेम्परेचर रेंजेस देखते हैं। तो तुम खुद देखना ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के टेम्परेचर रेंजेस जो हैं वो 15 से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच में आते हैं और प्रेसिपिटेशन बहुत हाई होता है, वहां पे वेरिएशंस इतने नहीं आते, टेम्परेचर कॉन्स्टेंसी मेंटेन रह पाती है और नैरो रेंज में मेंटेन रह पाती है, ऐसा विविध चेंज नहीं आता। ठीक है बेटा, चलो अभी देखते हैं क्या है यहाँ पे। In situ and ex situ conservation इसका आंसर हो जाएगा। और इन सिटू में एग्जाम्पल बता दीजिए कोई भी मुझे। स्टॉप ओवर एक्सप्लॉयटेशन भी हो सकता है, बिल्कुल यस। तो यहाँ पर आप क्या आंसर लगा सकते हैं इन सिटू का एग्जाम्पल अगर मैं पूछूं तो? क्या हम यहाँ पर, अ, नेशनल पार्क लिख सकते हैं, हम्म ठीक है। Avoid harming environment, natural resources, do not over exploit, ठीक है। नेशनल पार्क्स, एक्स सिटू में हम क्या लिख सकते हैं बेटा, जूलॉजिकल पार्क्स, ये हो जाएगा एक पॉइंट है ना, हम ऐसे लिख सकते हैं। दूसरा, do not over exploit resources and deforestation से हमें बचना है, हमें एफॉरेस्टेशन करना है जितना हो सके। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आ जाएगा, यस बिल्कुल। किसमें आ जाएगा wild life sanctuary? In situ में आ जाएगा, ठीक है ठीक है। सेक्रेड ग्रोव्स भी इन सिटू है। चलिए बहुत बढ़िया, आ जाते हैं नेक्स्ट वाले पे। तो एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन आ गया। देखो एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे, देखिए, सेक्रेड ग्रोव्स हाईली प्रोटेक्टेड क्यों है, हमें क्यों प्रोटेक्ट करके रखना है सेक्रेड ग्रोव्स को, बताओ। क्योंकि यहाँ पे स्पीशीज डाइवर्सिटी कुछ ज्यादा ही है, है ना, species diversity is very high. और, और क्या हो सकता है बेटा, सेक्रेड ग्रोव्स जो है वो बायोलॉजिकल रिच डाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं, we can say they conserve rare species, very good, ठीक है। So they conserve rare species in their own habitats, है ना, in their own habitats. Okay, तो ये चैप्टर जो है ना, इसमें याद रखने का डेटा बहुत सारा है, पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स आपको हमेशा ये बताएँगे कि कुछ पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। जो भी क्वेश्चंस हम लोग करवा रहे हैं आपको, इससे आपको बाहर जाकर के पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है बेटा। The sacred groves are ecologically unique and biodiversity rich because of cultural religious place. Because of religious and cultural traditions protect vital. Yes. They protect the threatened species also. Yes, बिल्कुल ठीक है। आप सब जानते हैं जो सेक्रेड ग्रोव्स होते हैं, आपको पता है बेटा, आप, आ, मतलब बीच में मैं एक कुछ रैंडम अमेज़न रेन फॉरेस्ट वगैरह का कुछ प्रोग्राम देख रही थी, तो काफी सारे ऐसे एरियाज हैं आज भी जहाँ पर कुछ ह्यूमन के ऐसे स्पीशीज एग्जिस्ट करते हैं, ह्यूमन की ऐसी रेस एग्जिस्ट करती है जो अनटच्ड है, यानी कि हमारे जैसा ह्यूमन अगर वहाँ जाके उस ह्यूमन से बात करने की कोशिश करे, they will be trying to kill us, क्योंकि वो ह्यूमन हमारी तरह कपड़े पहनना नहीं जानते, स्कूल जाना नहीं जानते, वो सिर्फ फॉरेस्ट के बीच में रहते हैं, फॉरेस्ट को बेनिफिट करते हैं, फॉरेस्ट से बेनिफिट लेते हैं, ठीक है। नहीं जानते वो कि इस दुनिया में बाकी ह्यूमन एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं।
जानते हैं आप ये बात? हाँ जी, ऐसे काफी सारे, अ, ऐसे काफी सारे ट्राइब्स हैं बेटा जिन्हें हम जानते भी नहीं। सोयाबीन को कल्टीवेट करने के लिए वी डिस्टर्ब अमेज़न रेन फॉरेस्ट। हाँ, ये थोड़ी देर पहले अपन ने लिखा था आंसर में, शायद तुम लेट हो गए हो आज क्लास में, ऐसा लग रहा है। देखो ठीक है आयुष, चलो आगे बढ़ जाते हैं, नाइन्थ वाले पे आ जाते हैं भाई। हमें हाँ आदि मानव रहते हैं, yes, example Sentinelese tribe, yes ठीक है। पीयूष क्या हो गया बेटा, हिंदी मीडियम में नहीं पढ़ा सकते हम यहाँ पर, है ना। ये जो क्लास है यहाँ पर हिंदी एंड इंग्लिश दोनों भाषाओं का इस्तेमाल होगा, हिंदी मीडियम चैनल नहीं है ये, ठीक है। ये टिपिकली इंग्लिश एंड हिंदी दोनों जोन्स को केटर करने के लिए बनाया गया। ओके बच्चे, चलिए नाइन्थ वाले पे आ जाइए। Need to conserve the biodiversity क्या है, हमें क्यों biodiversity को कंजर्व करना। अब यार ये क्वेश्चन का आंसर तो तुम लोग अपने हिसाब से भी दे सकते हो, because there could be different different answers, but yes on a broad range अगर मैं बोलूंगी तो narrow utilitarian and broad utilitarian reasons हो सकते हैं इसके पीछे, कि नहीं बेटा बताइए। Narrow utilitarian and broad utilitarian reasons इसके पीछे हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि human obtain different forest products, ठीक है, like medicines, timber etcetera. Can we say this? Hmm, sustainable argument भी आ जाएगा, यूटिलिटेरियन आर्ग्यूमेंट भी यहाँ पे आ सकते हैं, एथिकल इशू, ब्रॉड यूटिलिटेरियन, ठीक है, एब्सोल्युटली। तो हम कुछ भी लिख सकते हैं आंसर। ब्रॉड यूटिलिटेरियन में क्या लिख सकते हैं? ह्यूमन नहीं, ह्यूमन नहीं लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। हम ऐसा बोल सकते हैं कि वो एस्थेटिक दिखते हैं। हम, आप मुझे एक बात बताओ, कोई भी इंसान को कहीं घूमने जाना है, है ना, तो वो क्या इमेजिनेशन रखता है? सोचो, वो सोचता है कि यार कौन सी सुंदर जगह है भारत में। अभी सुंदरता किस हिसाब से बात होती है? सुंदरता बेटा कभी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स के हिसाब से बात होती है? क्या आपने कभी किसी को सुना है कि वो वेकेशन प्लान कर रहे हैं मुंबई में, वेकेशन प्लान कर रहे हैं दिल्ली में, वेकेशन प्लान कर रहे हैं पुणे में, बैंगलोर में? नहीं कर रहे हैं। कोई इंसान वेकेशन ऐसी जगह पे प्लान नहीं करता है। सबको वेकेशन के लिए जाना है तो ऐसी जगह जाना है लाइक बहुत ही हिली एरिया हो, लाइक कोडाई कनाल हो गया, ऊटी हो गया, है ना। जाना है तो हम बोलेंगे कि उन्हें जाना है कहाँ पे, तो हम बोलेंगे यार उन्हें जाना है नॉर्थ ईस्ट में, है ना, गैंगटॉक हो गया, सिक्किम हो गया। क्यों जाना है आपको वहां पे? क्योंकि वो एरियाज ग्रीनरी रिच हैं, जैसे हैं वैसे हैं, अनडिस्टर्ब बाय ह्यूमन एक्टिविटीज हैं, तो एस्थेटिक रीजंस हो गए।
ठीक है, एस्थेटिक रीजंस हो गए बेटा। हाँ, उत्तराखंड जाना है, बिल्कुल इतनी सुंदर जगह है, ठीक है, यस, एस्थेटिक रीजंस आ जाएंगे कि हमें घूमने जाना है इतनी सुंदर सुंदर जगह पे, ठीक है। देन इसके अलावा पॉलिनेशन के लिए डेफिनेटली भाई पॉलिनेशन के लिए डाइवर्सिटी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा और क्या रीज़न हो जाएगा, तो मैं बोलूँगी कि हमें ऑक्सीजन मिलती है, ओ टू सप्लाई, लंग्स हमारे अमेजॉन रेन फॉरेस्ट है, है ना, ठीक है। कुल्लू जाना है <laughs> हाँ जी बिल्कुल, yes, rich in biodiversity is equal to beauty, sure, yes. Hi Varsha, hello बेटा। चलिए तो शिमला जाना है मैम, क्यों वहाँ बर्फ पड़ रही है मैम, इसलिए। तो सुंदरता का मतलब होता है नेचुरल ब्यूटी, सही बात है, है ना। चलो आ जाते हैं टेंथ क्वेश्चन पे, टेंथ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अरे थ्री मार्क्स के क्वेश्चन की कैटेगरी आ गई, अपन को आंसर लिखने की जरूरत नहीं है बिकॉज मैं तुम्हारे लिए लिखे लिखा आंसर्स लेके आती हूँ। टेंथ ही क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं? टेंथ क्वेश्चन नहीं है, ये क्वेश्चन नंबर वन हो जाएगा। अब वापस से शुरुआत से लिख रही हूँ ना क्योंकि मैं आज देखो एक्स सिटू कंजर्वेशन के लिए अप्रोच बताइए, एडवांटेज भी बताइए। यस, क्या बोलेंगे? हाँ जी, क्या बोलेंगे? वाटर साइकिल का बैलेंस मेंटेन होता है, हाँ सही बात है शिव। अब आ जाओ, देखो भाई एक्स सिटू कंजर्वेशन अप्रोच में क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ, सीड बैंक आ जाएगा, क्रायो प्रिजर्वेशन आ जाएगा, है ना, और टिश्यू कल्चर आ जाएगा, ठीक है। देन जूलॉजिकल पार्क्स आ जाएंगे, आ जाएंगे कि नहीं? बॉटनिकल गार्डन्स आ जाएंगे कि नहीं? हम्म, ठीक है, इनमें से कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो एडवांटेजेस बताने हमें एक्स सिटू और अप्रोचेस भी बतानी है। तो आप देखिए हम क्या क्या आंसर्स लिख सकते हैं इसके, अपन एक बार क्विकली एक एक पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो एक्स सिटू का मतलब होता है कंजर्व कर रहे हैं हम उनको उनके ओरिजिनल एरिया से डिफरेंट जगह पे ले जा करके, क्योंकि एक्स सिटू हो रहा है, ठीक है। In this approach threatened plants and animals can be protected and given special care, ठीक है, हम उसे स्पेशल केयर दे सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा यार ये ऑर्गेनिजम्स खत्म होने की कगार पे, एक्सटिंक्ट होने की कगार पे, चलो अपन इनको ले जाकर के एक ऐसे एरिया में रखते हैं जहां पर इनको अपन ध्यान रखेंगे, तो ये हो जाएगा स्पेशल केयर दी जा सकती है। क्रायो प्रिजर्वेशन टेक्निक से हम गैमीट को बचा सकते हैं उन प्लांट्स के जो कि खत्म होने की कगार पे, हम उनके गैमीट्स को लॉन्ग टाइम तक, लॉन्ग ईयर्स तक वाइबल रख सकते हैं, फर्टाइल रख सकते हैं, ठीक है। Zoological parks are meant to for protection of threatened animals, placing them in special settings. बिल्कुल।
Yes, pollen reserves. Then threatened plant जो है बेटा उनको हम माइक्रो प्रोपोगेशन टेक्निक यानी कि टिश्यू कल्चर की मदद से ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, सक्सेस रेट रिप्रोडक्शन का बढ़ जाता है। मतलब एग्जैक्टली क्या किया हमने, टिश्यू कल्चर से ढेर सारे प्लांटलेट्स बना दिए, हालाँकि वो जेनेटिकली सिमिलर होते हैं पर फिर भी एटलीस्ट हम उसका नंबर इंक्रीज करके उसको चांस तो दे रहे हैं वापस से सर्वाइवल का, इजंट इट, ठीक है। देन जीन बैंक्स, बेटा जीन बैंक्स की मदद से हम perennial, recalcitrant species, vegetatively propagated species, इन सबको बचा सकते हैं। ये रिकैल्सिट्रेंट क्या होता है बेटा, कौन बताएगा मुझे? What is recalcitrant? To dehydration. वो सीड्स होते हैं बेटा जो कि डिहाइड्रेशन के लिए प्रोन होते हैं, यानी कि जिसको लॉन्ग समय तक हम लोगों को आ, सेव नहीं करके रख सकते, है ना। रिकैल्सिट्रेंट स्पीशीज बोलते हैं, रिकैल्सिट्रेंट सीड्स बोलते हैं उनको, ठीक है। ओके गाइस, तो ये यहाँ देखिए, तो आर्टिफिशियल इकोसिस्टम में हम ज्यादा land, adequate soil, suitable weather conditions provide करके और बॉटनिकल गार्डन और कैट्स में उनको ग्रो कर सकते हैं। देन सीड बैंक मैंने आपको बता ही दिया कि सीड को हम प्रिजर्व कर सकते हैं वापस से minus one ninety six degree Celsius पे। Then this approach is best for maximum survive. हम क्या कर रहे हैं बेसिकली स्पीशीज को चांस दे रहे हैं जिंदा रहने का, सर्वाइवल का चांस दे रहे हैं, ठीक है, सर्वाइवल का चांस दे रहे हैं। जहाँ पर तुम रह रहे हो वहाँ पर तुम सर्वाइव नहीं कर पा रहे हो, चलो हम तुमको इस एरिया में रखते हैं जहाँ पर तुम सर्वाइव कर पाओ, ठीक है। So we are actually moving them to a better position for giving them a chance to survive again in this world. बन जाएगा क्वेश्चन सभी से, यस और no? This is for MH board. This will work if you have the syllabus similar to the NCERT. ठीक है, so this will be working for your MH board also, it will be working for the UP boards also. Okay, next question, let's see this one now. Image देके रखा है, क्लियर है? अभी इमेज कहाँ है यहाँ पे? The image shown below is of sacred grove in human, uh, sorry, found in India. Human के इन्वॉल्वमेंट ने कैसे हेल्प किया है preservation of biodiversity rich region? ये रहा, ये सेक्रेड ग्रूव्स का एरिया है कोई, जहाँ पे ह्यूमन इन्वेजन तो नहीं है। तो सुंदर है ये। फिर हमें बताना है value of Z regression coefficient is considered for measuring species richness in an area. Z की वैल्यू पॉइंट सेवन है अगर एरिया ए में, पॉइंट वन फाइव है बी में, तो ज़्यादा स्पीशीज रिचनेस किसमें है, स्टीपर स्लोप किसमें? बेटा ज़्यादा स्पीशीज रिचनेस किसमें है? Definitely it will be in area B, है ना कि नहीं? एरिया बी में बेटा ज़्यादा स्पीशीज रिचनेस है।
एरिया ए के मुकाबले। ठीक है, गुड आफ्टरनून अंतिमा, हाय बेटा, वेलकम टू द क्लास। और ये फर्स्ट वाला इमेज जो है इसमें हमें बताना है कि सेक्रेड ग्रोव्स को हम कैसे biodiversity रिच बना रहे हैं। इनवर्स uh, रिलेशन है, यस, जेड स्लोप मतलब रिग्रेशन कोएफिशिएंट और स्पीशीज रिचनेस में इनवर्स इनवर्स रिलेशन। अब देखते हैं यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं इस आंसर को। देखो, India's history of religious and cultural tradition emphasize protection of nature. In many culture, tract of forest are set aside, all the trees and wildlife within uh, venerated and given total protection. Sacred groves in many states are the last refuges for large number of rare and threatened plants. ठीक है, अब मैं आप सबसे एक बात कहती हूँ छोटी सी, मेरे को सडनली एक केस याद आ गया। तो I was just going to like some of the areas which are located in the Nimar areas of Madhya Pradesh. तो वहाँ पर मैं जब रास्ते में जा रही थी, आई वाज जस्ट ड्राइविंग, तो दो साल पहले जब मैं जा रही थी उधर उसी एरिया में, there were so many there were so many mountains in between, mountains बहुत सारे थे बेटा। लेकिन अभी रिसेंटली जब मैं वहाँ पर डेढ़ महीने दो महीने पहले गई, दिसंबर वगैरह के आसपास, आई सॉ कि वहाँ से मेजॉरिटी माउंटेन्स कट करके they have made them normal plateau like structures, और वहाँ से वो ब्रिज क्रिएट करके दो डिफरेंट डिफरेंट सिटीज को कनेक्ट कर रहे हैं। तो आप समझिए इस बात को कि ह्यूमन के अगर हाथ में आ जाए ना बेटा, तो ह्यूमन ना जान निकाल दे मदर नेचर की, इजंट इट? हाँ, मध्य प्रदेश में ही है। ह्यूमन जान निकाल दे बेटा, मदर नेचर की परवाह ना करे, वो सिर्फ फाइनेंस का ध्यान रखते हैं। लोग भाग पहाड़ खरीद लेते हैं पूरे पूरे, लिटरली उसको कट कर देते हैं और फिर वहां से वहां तक कनेक्टिविटी निकाल देते हैं, टेंडर्स पास कर देते हैं। मतलब ह्यूमन इन्वेजन अगर कहीं भी हुआ मतलब बर्बादी है। और इसलिए this is very sad to say कि हम अमेज़न रेन फॉरेस्ट में भी ह्यूमन इन्वेजन देख पा रहे हैं for soybean culture, monoculture, and this is something ridiculous which should never happen. Because soybean की कल्चर क्यों कर रहे हैं आप जानते हैं? ताकि हम काउज को, फिशेस को, इन सबको जो प्रोटीन केक्स खिलाते हैं ना, वो सब इसी से बनता है। हाँ, yes, need to change the greed, and greedy human can not be supported any time by mother nature. Mother nature हमारी नीड को पूरा कर सकती है, ग्रीड को नहीं। ऐसा एक स्टेटमेंट अभी और आगे आने वाला है, इसमें केस बेस्ड में देखा था मैंने। Which place? Madhya Pradesh, MP, where I live. MP में मैं रहती हूँ, इधर इंदौर साइड पे, पर I was going to the Maharashtra side, उधर रास्ते में जाते समय। तो दिस इज द थिंग। तो ऐसा है, बहुत चेंजेस हो रहे हैं बेटा आजकल दुनिया में, बहुत चेंजेस हो रहे हैं। जहाँ पे अच्छे सुंदर सुंदर पहाड़ हैं वहाँ लोगों ने जा जा के वो बना दिए, क्या बोलते हैं उसको, आजकल बहुत ही ज़्यादा कॉमन वर्ड है वो, Farm houses, yes, farm houses बना लिए लोगों ने। अभी मान लो यहाँ पे पहाड़ है तो इधर का एरिया खरीद लेगा एक इंसान, यहाँ फार्म हाउस। भाई तुम्हारे को यहाँ फार्म हाउस, यहाँ पे माउंटेन देखने के लिए तुम्हारे लिए फार्म हाउस बना दिया। इतना फार्म हाउस क्रिएट करने के लिए कितने पेड़ काटे होंगे, न्यूमरस। इतना फार्म हाउस क्रिएट करने के लिए वहां से कितने सारे बर्ड्स, इंसेक्ट्स, एनिमल्स के घर हटा दिए होंगे, है ना, हमारा घर बनाने के लिए। तो ये बहुत ही मीन लगता है मुझे, बहुत मीन, बहुत ज्यादा मीन है ह्यूमन। चलो अब आ जाते हैं आगे, देखते हैं। हम्म, क्योती वाटरफॉल है एमपी में, हाँ यस। अब आ जाओ, in situ conservation endangered species को बचाने में हेल्प करता है। ये तुम्हारे से बन जाएगा क्वेश्चन, होमवर्क दे दूं, असाइनमेंट, क्योंकि हम जानते हैं कि इन सिटू में हमें करना क्या है, जैसे कि बायोस्फीयर रिजर्व्स हो गए, नेशनल पार्क्स हो गए, ठीक है, ये सब। मौसम कह रहा है I love farming, this is good. तो आंसर देखो बेटा, biodiversity hotspot, I am from also MP Budhni, अच्छा ठीक है, रिमझिम किधर आता है ये, रीवा सतना इस तरफ आता है कहीं पे। प्रोटेक्टेड एरिया, सेक्रेड ग्रूव्स, कर लेना है आला तुम क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन देखते हैं 2019 में, 18 में और 16 में भी आ रखा है। क्या है question? Two most important level of biological organization showing biodiversity with an help of an example of each. बताइए क्या होना चाहिए बेटा इस पे? बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के हमें दो लेवल्स बताने हैं, biodiversity बतानी है और एक एग्जाम्पल बताना है हर किसी का, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हम जेनेटिक डाइवर्सिटी बता सकते हैं, स्पीशीज डाइवर्सिटी बता सकते हैं और इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी बता सकते हैं। जेनेटिक डाइवर्सिटी का मतलब है जहां पर एक ही जीनस एंड स्पीशीज के प्लांट के अंदर केमिकल रिस्पेक्टिव चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा रॉवोल्फिया नाम का सर्पगंधा पौधा, उसके सेम ही प्लांट स्पीशीज के डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज के अंदर केमिकल की मात्रा ज्यादा या कम देखने को मिल सकती है, तो ये कहलाता है बेटा जेनेटिक डाइवर्सिटी, ठीक है। ये क्या कहलाता है बेटा? ये कहलाता है जेनेटिक डाइवर्सिटी के एक और दूसरे पौधे में सेम स्पीशीज के होने के बावजूद भी हल्का फुल्का केमिकल डिफरेंस देखने मिल रहा है, एक में ज्यादा केमिकल एक में कम केमिकल है, जेनेटिक डाइवर्सिटी, ठीक है। अच्छा, देन आ जाते हैं स्पीशीज डाइवर्सिटी। तो बेटा वेस्टर्न घाट पे एम्फीबियंस की मात्रा और स्पीशीज ज्यादा है ईस्टर्न घाट के कंपैरिजन में, तो ये स्पीशीज डाइवर्सिटी वेरी कर सकती है place to place. Ecological diversity की बात करते हैं तो अलग अलग इकोलॉजिकल एरियाज में अलग अलग टाइप की डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल डेजर्ट में हमें देखने मिलेगा camels, kangaroo rats. On the other hand हमें रेन फॉरेस्ट में टाइगर, लायन, चीता, ठीक है, एंड अर्बोरियल ग्लाइडर्स, ये सब देखने मिल सकते हैं। ओके।
नर्मदापुरम, ओके ठीक है ठीक है, सुना है मैंने एरिया। चलिए तीन कॉज बताइए बेटा biodiversity लॉसेस के, क्या तीन कॉज हो सकते हैं? हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन, ठीक है, एविल क्वार्टेट लिख देंगे अपन पूरा मतलब, तो habitat fragmentation, over exploitation of resources लिख सकते हैं यहाँ पे, और को को एक्सटिंक्शन लिख सकते हैं। सीहोर मध्य प्रदेश, ओके। हम्म, कोरल रीफ्स भी हमारे पहले वाले क्वेश्चन का आंसर था ना, बिल्कुल ठीक है। अब आ जाइए, इसका क्या लिखेंगे, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन लिख दीजिए बेटा आप, over exploitation, alien species, invasion, co extinction भी लिख सकते हैं, चारों लिख सकते हैं, है ना, ठीक है। सभी से बन जाएँगे क्वेश्चंस। ये इन बार रीडिंग लगाना है बस इसकी, इसको इसलिए नहीं करा रही हूँ क्योंकि चैप्टर कॉन्सेप्चुअल इतना नहीं है जितना थियोरेटिकल है, है ना। चलो फोर मार्क्स का क्वेश्चन देखते हैं अपन, तो केस बेस्ड में क्या है, केस बेस्ड देखते हैं। कुछ बच्चे अर्थ डे सेलिब्रेट कर रहे थे, उन्होंने एक रैली निकाली, लोगों को अवेयर करना चाहते हैं biodiversity लॉस एंड conservation के बारे में। काफी सारे स्लोगन उन्होंने लिखे, एक स्लोगन देखो उन्होंने क्या लिखा है, earth provide enough to satisfy every man's need but not every man's greed. Greed को सेटिस्फाई नहीं कर सकते, लालच क्या बोलते हैं हिंदी में, बुरी बला है, जिसको कभी भी क्योर नहीं कर सकते, जिसको कभी भी हम बोल सकते हैं सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता। तो ह्यूमन बीइंग अगर ग्रीडी होगा तो मदर अर्थ उसके लिए हेल्पफुल नहीं साबित हो सकता, है ना, यस और नो, ठीक है। चलो क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन है the exploration of molecular genetic and species level diversity for gaining the product of economic importance is termed as. बताइए क्या होना चाहिए? हम्म, sustainable development miss you SST questions. Sustainable development in food in natural resources, class tenth का लास्ट चैप्टर भी था ये। यहाँ पर आना चाहिए मेरे हिसाब से बायो प्रोस्पेक्टिंग, ठीक है। बायो प्रोस्पेक्टिंग क्यों आएगा कि हम अगर ढूंढना चाह रहे हैं कि यार और कौन से पौधा है जिससे कि क्या अच्छा हो सकता है। आप जैसे ह्यूमन है, बोलता है यार एंटी कैंसरस मेडिकेशन ढूंढनी है, तो पहुँच गया जंगलों में, सारे पौधे से केमिकल निकाल निकाल के देख रहा है, तो क्या कर रहा है, बायो प्रोस्पेक्टिंग कर रहा है। सी कहाँ से लगा रहे हो तुम लोग, सी कैसे होगा इसका आंसर, कोई एक्सटिंक्शन नहीं होगा, इसका आंसर बी होना चाहिए, बायो प्रोस्पेक्टिंग। हम्म, ठीक है। चलो अब देखो, death of last individual in a species occurs, the phenomena is termed as, बताओ।
एक ही मेंबर बचा था एक स्पीशीज का, अगर वो भी मर जाए तो क्या बोलोगे? एक्सटिंक्शन ही बोलोगे और कुछ बचता ही नहीं है बोलने के लिए। तो ये देखो, species confined to a particular region not found anywhere else, क्या बोलेंगे उन स्पीशीज को? एक ऐसी स्पीशीज जो कि एक ही गिवन एरिया में पाई जाती है और हर कहीं पाई नहीं जाती है, उसको क्या बोल सकते हैं? एंडेमिक स्पीशीज बोल सकते हैं, है ना? क्या बोलना चाहिए बेटा? एंडेमिक स्पीशीज बोल सकते हैं इसको। यस बेटा, की स्टोन स्पीशीज कौन सी होती बताएंगे? की स्टोन स्पीशीज वो स्पीशीज हैं जो कि अगर इस दुनिया से हट जाएं तो पूरा इकोलॉजिकल साइकिल, इकोलॉजी बर्बाद हो जाएगी, है ना? ये अपन जो वो पढ़ते हैं ना फ्लाइट वाला, प्लेन का डायग्राम बनाते हैं, फिर अपन बोलते हैं कि वहां से हम एक एक स्क्रू हटाते जाएं, तो याद आया? पॉपर क्या बोलते हैं उसको? हाइपोथेसिस। हम्म, यस। अगला देखो, असर्शन रीजन है, nowadays biodiversity is declining at a very fast rate. ठीक है, one of the cause of extinction of species is considered exotic species. बताओ क्या लगाएंगे? रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस नाम था उसका। इसका आंसर बी लगा रहे हो। देखो ये स्टेटमेंट तो भाई हंड्रेड परसेंट सही बात है और ये बात भी सही है, तो इसका आंसर बी होना चाहिए। वन ऑफ द रीजन बोला इसलिए, है ना? ठीक है, अगला देखते हैं। असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन देके रखा है हमारे सामने और पूछ रहे हैं, ये तो हो गया ना अपना बी। अब आ जाता है E, assertion true, reason do not explain. A नहीं होगा बेटा इसका आंसर। ए कैसे होगा? Nowadays biodiversity declining at a very fast rate, ये बात तो सही है। One of the cause of extinction of species is considered to be exotic species, ये बात भी सही है, लेकिन सिर्फ यही तो कारण नहीं है ना, तो इसलिए बी आंसर होना चाहिए। ठीक है, ये नहीं होगा। अब आ जाते हैं which one of the following is not observed in biodiversity hotspot. Biodiversity hotspot पे हम क्या ऑब्टेन नहीं कर पाते हैं? Species richness, endemism, accelerated species loss, less interspecific competition. क्या होगा? Biodiversity हॉटस्पॉट की बात हो रही है, स्पीशीज रिचनेस तो होती है, एंडेमिज्म भी होता है, इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन कम होता है। सी इसका आंसर होना चाहिए बेटा। एक्सेलरेटेड स्पीशीज लॉस नहीं होता यहाँ पे, ठीक है। Biodiversity के हॉटस्पॉट एरियाज नहीं यार, उनको हॉटस्पॉट बनाई है इसलिए कि वहां पे लॉस हो रहा है। क्या होना चाहिए?
कंफ्यूज तो नहीं हो रही हूँ कहीं मैं? स्पीशीज रिचनेस तो होती है, एंडेमिज्म भी होता है, मेरे हिसाब से सी ही होना चाहिए, शायद मैं थोड़ा ज़्यादा ही ओवर एनालिसिस कर रही हूँ उसका। अगला आ जाते हैं फाइव मार्क्स के क्वेश्चन पे, लॉन्ग आंसर बेस्ड। चलो तुम लगा लेना अभी, इसको मैं नहीं करवा रही, तुम्हारा होमवर्क है। biodiversity क्या होती है हमें मालूम है, और इंडिया की biodiversity का अकाउंट देना है। तो बेटा जो हमारे पास वो सात आठ पॉइंट थे ना, मैंने आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ाया है, आप सबने देखा है वो चैप्टर, टू टू आवर्स में हमने कंप्लीट किया biodiversity and its conservation. जाकर के वो पूरा लेक्चर देख लेना, वो चैप्टर के नोट्स भी डाउनलोड कर लेना, टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दिए थे मैंने, और तुम्हारे को रिविजन करने में बहुत हेल्पफुल साबित हो जाएगा वो, ठीक है। तो दिस इज ऑल डन बेटा, हमारा ये सेशन होता है यहीं पे खत्म। अब Siberian cranes visit where? Rajasthan. क्या राजस्थान आते हैं साइबेरियन क्रेन्स, भरतपुर एरिया में, है ना, भरतपुर एरिया में, ठीक है। साइबेरियन क्रेन्स क्यों आते हैं, इसका रीजन बताओगे? रीजन ये है कि साइबेरियन क्रेन्स जहाँ रहते हैं वो एरिया बहुत ठंडा हो जाता है उस समय, इस समय में, तो वार्मथ लेने के लिए उन्हें आना पड़ता है भरतपुर, ठीक है। हम्म, हो गया, बन गया सभी से। चलो अब बेटा आप सभी के लिए नीट के PYQs हमने फ्रीली जो अवेल कराए हैं, आप लोगों में से कितने बच्चों ने डाउनलोड नहीं किया अभी तक? लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं। अच्छा एक बात तुम लोग बताओ यार, तुम लोगों में से कितने बच्चे vedantu के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर चुके हैं अभी तक? यस बताओ, क्या हो गया है शिव? नाम ही नहीं लेते, ये बात तुम लोग मेरे को बिल्कुल मत बोला करो, मुझे ये छोटे बच्चे वाली बातें जो तुम करते हो ना क्लास में, this is not good. Ma'am class twelfth कब से स्टार्ट करेंगे? आस्था बेटा आप कौन से क्लास में है? इलेवेंथ में है, और ट्वेल्थ को स्टार्टिंग से चालू करना चाहते हो क्या? ट्वेल्थ क्लास को हम लोग चालू करने वाले हैं, फुल सिलेबस अगर आपको पढ़ना है पूरा अगले साल के लिए तो हम लोग बेटा मार्च में चालू कर देंगे, है ना, ठीक है। <clears throat> ओके बेटा, चलिए। अच्छा अब यशी, आयुष, कनिका, शिव, आलोक और जितने भी बच्चे यहाँ पे प्रेजेंट हैं, आस्था, मुझे फटाफट से एक बार अपनी क्लास बता दो कि तुम कौन से क्लास में हो, ट्वेल्थ में हो, ड्रॉपर हो, इलेवेंथ में हो, क्या हो? नेहा, यस, कौन से क्लास में आप सब लोग एक बार क्विकली मुझे बता दें, मुझे एक माइंड में इमेजिनेशन रहता है कि अच्छा ये बच्चा इस क्लास में है, ठीक है। तो कनिका तो ट्वेल्थ में है, ओके, एंड यशी ट्वेल्थ में है, आलोक भी ट्वेल्थ में है, शिव ट्वेल्थ में है, another Ayush is in twelfth, Alok is in twelfth, everybody is in twelfth class only, like nobody is in eleventh. ठीक है, हाय आलोक, सॉरी अरित, हरे कृष्णा बेटा। चलिए इलेवेंथ में है आस्था, बस। चलो बेटा, तो इलेवेंथ के बच्चे जो हैं ट्वेल्थ का सिलेबस आपके लिए डिटेल में स्टार्टिंग से चालू करेंगे हम, ठीक है। मीनवाइल अगर आपको लगता है कि मैम हमारे पास में फ्री टाइम है एंड हम कौन सा रिकॉर्डेड सेशन आपका देखें, तो मैं आपको प्रतिज्ञा बैच रेफर कर सकती हूँ कि आप जाकर के मेरा प्रतिज्ञा बैच देखना चालू कर सकते हो, ठीक है। जब तक कि हम आपके लिए न्यू बैच प्लान नहीं करते, फिर न्यू बैच प्लान करेंगे तो फुल सिलेबस स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक पूरा आपको लाइव वापस से पढ़ाने वाले हैं, मार्च से चालू करेंगे, ओके। चलिए तो मिलते हैं अगले क्लास में। सारे के सारे बच्चे फटाफट से जाकर नीट PYQs, ट्वेल्थ के PYQs, मॉक टेस्ट डाउनलोड कर लो from the given app, app link जो आपको नीचे प्रोवाइड किए मैंने, ठीक है। मिलते हैं अगले क्लास में। थैंक यू सो मच बच्चों, have a great day ahead and don't forget to like this video, share with all of your friends, subscribe and comment जरूर कर दिया करो मेरे लिए एक प्यारा सा। Okay, bye bye everybody.